हाई गाइज हावार यो मासल चुबम बोलेंगे वेलकम टू दिस लेशन वेलकम टू माई यूटूब चानल तो इस वीडियो के अंदर हम देखने वाले थ्लू डाइज डबेड ड्रायर के बारे में पड़ाता हो तो आप तक वीडियो आपने नहीं देखा तो प्लेलिस्ट म हम इसके अंदर कवर कर लेंगे तो आप तक आपने आमारी यूटीब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज जरू सब्सक्राइब करना विकॉट हम जब भी वीडियो आपलोड करेंगे तो उसको नोटिफिकेशन पहले आपको मिलीगी और आप इजली आमरी वीड एक बेड़ फ्लीड होता है इसके उपर हम ग्रैंटल से लिफ्ट हो जाएंगे मतलब ऊपर की तरफ जाएंगे उसी को हम फ्यूडाइजर स्टेट बोलते हैं यह गाई इसका प्रिंसिपल कंस्ट्रक्शन देख लिजिए हाँ पर कंस्ट्रक्शन क्या कहते हैं फ्यूडाइजर ब्रेड ड्रायर कैसा होता है स्टील और प्लास्टिक का होता है यहां पर ब्लावल भी प्रेजेंट होता है फ्रेश यह इंलेट वहां पर प्रेजेंट होता है हit exchanger to hit here last can gjat back fand correct fine हमको मिलेगा उसको करने के लिए máxim पर present वगें तो यहांellow इसका construction ड्याग्रांग आपर ड्याग्रांग दी गए करκεसा ड्याग्रांच समझ लीजे तो यहांपर हम इसका working देख लेते हैं आपको notes आगले slide में मिल जायेंगी friends तो यहां पर देख लिए working देख लेते चलो इसका जो भी material हमको moist करना है जो भी material हमको dry करना है वो क्या करेंगे हम जो भी देख लिए आपर detachable bowl है तो इस bowl के अंदर हम उसको रख देंगे देख लिए आपर granules यहां पर dry है जो भी dry करने हमको granules dry करना है वो bowl के अंदर रख दिया गया है ओके और यहां पर देख लिए यहीटर प्रेजेंट है तो यहीटर क्या करेंगे आंदर की जो हावाई फ्रेंट्स को के आंदर जो भी यह है उसे गरम कर देगी गरम करने के बाद क्या होगा इस material के आंदर जो होगाável हो जाइगा से जो भी इस चेंबर चींबर के अंदर जो भी गरं यहां हो ठृजन्स प्रेंट हो जाएगा यह निक्याओ निक्त प्रोसेच देख लिए निश्ट उसी टेट को हम क्या करेंगे स्टेट कऊंसे बॉलिडल्सैयां बढूसक्व होगी यहां पर इसका करेंगे यहां पर देख लिए फिल्टर बैग कर लीए लिए यहां पर देखिए फिल्टर बैक को क्लेट कर लेंगे वहां से मटेरियल颅 मैं समझ में वहां से material करेक्ट कर लेंगा तो देख लिए यहां पर उसका working यहां पर दिया गया material loaded material किसके अंदर रखेंगे हम detachable बाउल के अंदर रखेंगे फ्रेश एर इनलेट से अंदर आ जाएगे लगें heater heater क्या करें यहां हो जाएगे उसी के बज़से थुब बेड विट optimum velocity तो वह क्या करेगी यहर उसके आंदर गुमने लगेगी सर्क्लेट होने ले लेए पार्टिकल सस्पेंडेल fluidizer state आपको पता समझ में है जो भीज़स होते है ओ बेड ड्राइर के उपर जो भी बेड प्रजंट होते है ओँव फ्लैट हो जैते हैं मतलब उपर की तरब जाने लगते ऑके उसी को वहां पर रिट्राइंग उसकी हो जाएगा उसी को ड्राइंग बोलते हैं ओके एप्लिकेशन देख लिए ड्राइंग इसको लेबर कॉस्ट ज्यादा नहीं देनी पर ती हम खुद भी सके हैं हाई थर्मल इफीसेजी शुटिफल पॉर्डाइंग हाई टेंप्रेचर हाई टेंप्रेचर भी आपले कर सकते हैं इसके अंदर देख लिए डेफलप इलेक्ट्रीक इलेक्रिक चाइग्ट्रीक पसंद आवागार इसके अंदर कोई डाउट या प्रब्म होता है अमें कमेंट सेचिन में जरूब आता ना तो मिलते हैं नेक्स्ट टुडियो में नेक्स्ट इंट्रेशन टुडियो के साथ फिलाली सुडियो के अंदर इतना है थैंक यू सो मज